सब्सक्राइब नाओ, और प्रेस्ट बेल आइकिल, नेवर मिस अन अपडेट ओम नमस्षिवाई अतहस्रे गंदरवराज पुष्पदंत्र चीत, सीव महिमा स्तोत्र अर्थ सहित पुष्पदंत उवाच ए भगवान, आपना निर्गून स्वरूपना महिमानो पार पुरुषो जानता नथे कारण के आपना निर्गून स्वरूप मन वानी थी पर छे तेमज आपने पुरुषोय करेल स्तूती पान वर्नवी सकती नथे ब्रम्हादीनो संस्कृत भासानो सब्द बंडार पाण आपनो निर्गून सरूप वर्णवी सकती नथे ब्रम्हादीकनी वानी पाण हे हर तमने वर्णवा माटे समर्थ नथे पक्सी जेम पोतानी सक्ती प्रमाने उडे छे तेज प्रमाने सर्वजन पोध पोतानी बुद्धीने अनुशरीने आपनी स्तुती करे छे तेथी सर्वेस्तुती कर नाराओ तेमनो दोस होईतो पाण निर्दोस छे अने या महिमन स्तोत्र बाबत मारो प्रयत्न पाण तेज द्रश्टी नो निर्दोस छे ए भगवान आपनो महिमा, मन तथा वानी वडे जानवामा आवतो नते अने आपना महिमानू स्त्रुत्तियो पाण गौरो पुर्वाक एजरिते वर्णान करे छे वाक्यवडे बेद सगुण स्वरुपनो निसेद गरवाच छता विजा अर्थवडे सगुण वस्तुनू प्रती पादन पण करे छे आपनो ए रितनो अपार महिमा वर्णावाने कोई पुरुष शक्ति मान नते तेमाज आप कोई पुरुष ने इंद्रिय गौचर पन नते अने आम तमारू निर्गुण स्वरुप बदाने अगमिया छे अने तमारा सगुण स्वरुपने वर्णावा माटे संस्कुरुतादी भासाओ मा सक्ति नते ते छता तमारा सगुण स्वरुप नितो संकर बदा स्थूती करे छे हे भगवान मारी स्थूती तमने कोई पन प्रकारे यथार्थ वर्णवी सक्ति नते कारण के तमें वेदोनी मद जेवी मधूर वानीनी रचैता छो हे भगवान वानीना भंडा रुप ब्रम्हादीनी स्थूती पान खुश ना करी सके तो मारी स्थूती तमने क्या थी संतोज आपी सके हुँ आबदू जानों छो छता तमारी हुँ स्थूती करूँ छो कारण के एच छे के हुँ तमारा स्तवन्थी मारी वाणी ने निर्माण करूछु अने एमज हुँ मानूछु के मारी वाणी थी तमे आनन पामोछु अने ए मारी धर्णान थी अने आज कारण थी हुँ तमारी स्तुती करवा प्रवरुद थयो छु ए भगवान आपनु एश्वर्य जुदे जुदे श्वरूपे जुदा जुदा गुणो ए करेने ब्रम्हा, विश्णु औने महेस ए त्रान व्यक्तिमा आरोपीत छे अने ते ब्रम्हा, विश्णु, तथा रुद्र, सत्व, रजस अने तमास ए त्राने गुणो वडे जुदे जुदे रूपे प्रतीत थाई छे वड़ी ए एश्वर्य त्रणे लोक्ती उत्पती स्थिती तथा त्रणे नो प्रलै करवाच्छता ब्रम्हा, विश्णू तथा रुद्र रूपे रहेचे हे भगवान तमारू रूप न समझी सकवाना कारण थी जड़ बुद्धी वाड़ाओ आपना एश्वर्य नी निंदा करेचे अने निंदा पापी पुरुषोंने लागेचे, परन्तु आपना सर्वग नाती गुण यूग एश्वर्य नी निंदा सिद्ध मनुष्योंने अती अप्रिय लागेचे हे भगवान पर्मेश्वर त्रण भुवननी उत्पती करेचे परन्तु जडबुद्धी वाडवो, जगतने उत्पन करवा बाबत सी क्रिया थती हसे, ते क्रिया कया प्रकार नी हसे एमा अमलमा कया कया प्रकारो योजाया हसे जगतनो आधार तथा जगतने उत्पन करवा मा निमीत अने उपादान कारण सुँ हसे आवा क्रुतक करे छे अने एक्रुतरतनू तात्परिय एच छे के जगत भर्ना आपना भगतोना चीतने ब्रह्मणा पमाडवी अने आपने विशे आवा क्रुतक ए अयोग्य छे कारण के आप तो अचित्य महात्मैथे युक्त छो ए भगवान आप सर्व देवो मास्रेष्ट छो छता आद्रश्य मान सब्त लोक शाकार छे अने आम जगत साकार होवा छता और जन्मा हसे ए संबवेत न थी कारण के जे साकार वस्तू छे तेनो जन्मा पन होए छे जेम घडो साकार छे तेथी स्ते उत्पती मान छे अने तेम आ जगत अधिस्ठान पर्मेश्वर नी अपेक्षा वगर उत्पन के विरिते थयू हसे इस वर्शिवाई बिजो कोई जगत करता हसे ब्रह्मान ने उत्पन करवामा आप विशे अने प्रकारना संदिह मूड जन मा थाई छे परन्तु आपने विशे संसाई करवो योग्य न थे तेमज आप करता बिजो कोई समर्थ पण न थे त्रोन वाक्यो वडे त्रोन वेद तमारी प्राप्तिनो मार्ग बतावे छे सांख्यवडे कपिल योग सास्त्र द्वारा पतन जली मुनी तथा नियाई सास्त्र द्वारा गौतम कल्याण मुनी पसुपति वडे सेवो तथा नारद के जेवो नारद पंच रात्र ना रचना छे तेवो वैश्नो मत द्वारा तमारी प्राप्तिना भिन्न मिन मार्ग बतावे छे आ मुख्य पांच भेद छे आने सकल मत वादियो अहंकार वडे प तेम अधिकारी भेद वडे आप एक प्रभू शगडाज मनुष्यने प्राप्त थावो छो ये वर्दान आपना नंदी खटवांग फर्षी व्याद चर्म, भस्म, सर्प, कपाड वगेरे तमारा जीवन निर्वाहना साधनों छे छता ते आपेली संपतिने राजाओ पन भ भोगवे छे ए अबईना दाता विशयो जान्जवाना जड़ जेवा होई छे ते आतमाथीच प्रसन एवा योगोंने ब्रह्म्ह निस्टाथी चलाई मान करी सकता न थी हे पूर्मथन केटलाक सांक्य अने पातंजल मतवाडा मिमान सको सर्व जगतने नित्य अनित्य माने छे बिजा मतवाडा नास्तिको आ जगतने नित्या नित्य माने छे अने एरिते बिन्न मतवादी लोको आ जगतने बिन्न बीन प्रक्रुती माने छे आ बिन बिन मतो वाडा तमारा स्वरूपने जानता नथी, तेमज हुँ पन आपना स्वरूपने जानतो नथी, तो हुँ तमारी हासी थवानो भैत्य जीने तमारी च्प्राथना मारा सब्दोथी करूँ छुँ आपना एश्वर्यनो अंत लेवा सारू ब्रह्म्हदेव, आकास्तरफ अने विष्णू पाताड मा गया हता, परंतु उभैमाना कोईने पन आपनी लिलानो अंत प्राप्त थयोज नहीं, कारण के आप प्रभूतो वायू अने अगनी छो, तेमा वायू गत्व गयंत मूढ छे, अने ब्रह्म्हदेव मात्र, ब्रह्म्हान ना अने विष्णू मात्र, जड तत्वना निवास छे, माटे आपनू एश्वर्य जानवाने कोई समर्थ थता न थे, अने ए ब्रह्म्हा विष्णू ना अंतर्मा, आप स्वतह प्राकट्टिय मानो छो, अने विष्णू स्रद्धा, अने भक्ति वडे आपनी स्तुती करे छे, ए भगवान, आपनी सेवाफर्नी प्राप्ति करती नहीं होई, एम मानू एक केवड मुर्ख था छे, आपिश्वर्नी भक्ति तो, साक्सात परंपरागत फडने आपनारी छे, ए त्रिपुर्विनासक, य युद्ने इच्छाने लिदे, सदा उनमध्थै रहेला, वीश हजार भुजाओ यूग्द, रावलने यंत्र हीत पणे, नी सस्त्र यूग त्रिपुवन्नू राजिय, पराक्रम मात्र आपनी स्थिर भक्ति नेज आबारी छे, ए भक्ति एवी छे, कि रावने पोताना दस मस्तक, पोतानी हाथे छेदी, तेनी पंक्ति करी कमलनी पेठे, आप प्रभुने चर्णे बलिदा नाप्या हता, अने विशेज करीने, आपनू पुजन सफ़ड वस्तूनी, अधिक दाथी प्राप्थवाना हे दूरुपे छे, ए भग्वान, रावन आपनी समीब, कैलास मा वस्तो हतो, त्यारे पन, त्यारे पन ते पोतानी वीज पुजाओनू पराकरम देखाड़तो हतो, आपना बढ़ने लिदे, ए पाताड मा टक्की शक्यो नई, अने आपनी सेवा भक्तिने लिदे, रावन ने पन बढ़ प्राप्थईू हतो, रावन ना मस्तक पर, अना यस अंगुठानो भार रावन थी, सहन ना थवा थी, पाताड मा रेवायू नई, अने विशेश करीने पारका एस्वर्यने पामेला, जे दूस्ट जान मोध पामे छे, तेमने महापुरुष्णी कृपा, फल्दाता थती न थी, ए वर्दाता प्रभू, इंद्रती पन अती उत क्रुड सम्रुथ्थी बरेला, हात्रणे भूहनोंने दासत्व पने, वर्ताव नारो बाना सूर्पन, पाताड मा लही गयो हतो, अने एमा काई आस्चरिय न थी, कारण के ते आपना चरणी पुझा करनारो हतो, के जे जनों आपने वंदे छे, ते उने फर्णी प्राप्ती थाई चे, ए प्रत्यक्स चे, हे त्री नयन, आपे क्रुष्णा पंडूर वर्णाना विश्णू पान कर्यू हतो, छताए वीज, आपना कंटमा थिर रईयू होवा थी, ते आपने अतिसा इसो भापे छे, कार समय आवेला ब्रह्म्हान नासने देखीने, देवो तथा प्रोना कलेस ना सारू आपे क्रुपा करीने विश्णू पान कर्यू, तो हे प्रभू संसारी जनोंना दुख दूर करवानू आपने व्यसन अच्छे, हे इस कामदेवनू बान भाला रही च्छे, तेनू बान आ जगतमा देवसूर तथा नरलोक ने जितवाने निश्फण न थता सर्वने वस्थाई छे, आपनी साथे पन कामदेव बिजा इंद्रिय देवोनी पेठे वर्तवा लागियो छे, तेथी तेनू आपे दहन करियू, अने श्मरान मात्र नूँच कामदेवनू सरेर बाकी रही रहियू हतु, ए कनिस थयो अने एनू कारन मात्र जितेंद पुरूशोने भाई पमाडवानू छे, अने ए सुखनो हेतु न थी, केमके विश्वर नो अनादर ए विश्व नास कारक छे, ए बगवान, आपे जगतना रक्षन तथा दूस्टोना नास ने अर्थे, प्रुत्वी उची नीची थवा लागी हती, एवु तमे नुरत्य कर हतु, त्रांडव नुरत्य वक्ते, हावभाव माटे आपे बुजाओ हलाविने, तेना आगात्थी विश्वनु लोक, तारा, नक्षत्रो, आदिनो नास थवानी संका थवा लागी, अने उभई स्वर्ग द्वारा व्यथा पामिया हता, तेमज आपना नुरत्य थी स्वर पर्गनु एक पासू तांडित थयू, अने आपनु ए एश्वर्य देखिती रिते विप्रीच छे, तो पन ते जगतनी रक्षा माटेच छे, ए जगदादार, आपना सरीर पर गंगानो महान प्रवा, जेनी फर फर नी पेठे वरस्तो देखाई छे, ते थी तमारा विराड स्वरूपनु बांधाई छे, अने आ जड प्रवाना आकास्वत, व्यापक अने तारा तथा नक्षत्रों ना समूमा फीन समान, छता तेनो भास्ताई छे, जेमनगर नी पाछड चो तरफ खाई होई छे, तेमाज गंगाना ए प्रवाय, प्रुथवीनी चो तरफ सर्व गतने आवराण करियो छे, एथी आपना विराड शरीर ने अनुमान्थी जानी सकाई छे, के आपनो शरीर दिव्य प्रभाव योक्त छे, हे देव, जे समय त्रिपूर ने दहान करवानी, आपनी इच्छा थई, ते समय प्रुथवी रुपी रत, ब्रम्ह रुपी सार्थी अने हिमाचड पर्वत रुपी दनुज, सूर्य तथा चंद्र रुपी रत ना पेडा, जड रुपी रत चरन, एटलेके रत नो पिंजनियों, तथा विष्ण रुपी बान योजीने, तमे त्रिपूर ने हनियों हतो, हे प्रभु, बड, विर्य सक्ती, तथा बुद्धी स योग्द, पुरुसो निस्चै करीने, परा धिन पने क्रिडा न करता, तमारीत सक्ती थी यस आनंद मेडवे छे, हे त्रिपूर हर, आपनी चरनी पुझा, विष्णू सहस्त्र कमड वडे करवाला किया, तेमा एक कमड ओचु होई, तो पोताना नेत्र कमड नी तुला संकल करीने, अथवा पोताना सरीर ना कोई पन, विजा अव्यववडे आपने अरपन करता हता, अने आविद्रड भक्तीने लिदे, चक्र रूप धारन करीने, स्वर करीने मृत्यू, तथा पातार, ए त्राने लोक नू रक्षन आपज करो छो, ए रिते सुदर्शन चक्रनी, सक विश्णूने आपेज आपेली हती, हे त्रिलोक ना स्वामी, यगनादी क्रियाओ पूरी थाई गया पची, घणे वक्ते अने जे देश मा यगना करियो होई, तेना थी बिजेस थडे, तथा आ जन्ममा करेला, यगनादी क्रियाओनू फड, बिजा जन्ममा पन, और पवा आने तू हम्मेसा जागरत रहेचे, चेतनरूप इस्वरनी आराजनाथी, अने तेने प्रसन करियाथे, यगनाना बधा फडो मलेचे, हे प्रभू, तू सर्व व्यापीचे, तारी इच्छा वगर त्रून पान हाली सकतू नथे, आथी यगनादी करियोना फडा पवामा, तेमने आधार पूत मानीने लोको स्रूती वगेरे सास्त्रमा स्रत्दा राखी कार्यानो आरंभ करेछे, ये सरने आवनारने सरन आपवाडा, यगनादी तत कर्मो करवामा कुशड, दस नामे प्रजापती पोतेज यगन करवा बेठा हता, त्रिकार दर्शी भुगु वग रुष्यो यगन कराव नार हता, अने ब्रह्मादी देव सभामा प्रेक्षको तरीके बेठा हता, आटला उत्तम सामगरी अने साधन होवा छता पन, यगन करता दक्षे फड़नी इच्छा करी होवा थी, तमे ए यगनने फड़ रहीत करी दिदो हतो, ए योग्यज हतु, प्रजानात इस्वर, पोताना दुहीता सरस्वतिनु लावणिय जोई, कामवस थवाती ब्रह्मा तेनी पाछट दोडिया, अने एटले सरस्वतिये म्रुगलीनु रूप लिदु, त्यारे ब्रह्माये म्रुग सिर्ष नक्षत्र केवाई छे, ते म्रुगनु रूप लईन तेनी साथे क्रिडा करवा हट लेधी, एवामा आपे जोयू के आ अधर्म थाई छे, माटे तेने खचित दंड देवो जोये, अने तेथी आपे वियाग नामग आदरा नक्षत्र रूपी सर ने तेनी पाछड मुक्यू हतु, अने आज सुधी पन ते बान रूपी नक्षत कामी प्रजापती नी पूठ मुक्तू न थे, एतरी पूरारी दक्षकन्या सतिये पोताना पिताने त्या पोतानू अने पतीनू अपमान थवाथी यग्नमा जंपलावी यग्न ब्रस्ट करियो हतो, अने त्यार पछी तेज पतीने वर्वाने बीजे चन में पर्वतनी पु अने प्रयत न करिया, पन ते वियर्थ निवडिया, देवोय धारियो के यग्न वेडा थेला अपमान थी, क्रोधाई मान थेला महादेव जीनो उग्रताप हवे आपना थी सहान थाई सक्षे ने, तेथी तापने दूर करवाने पार्वती साथे महादेव काम वस्थाई पर कारी मैं जोवा लागिया, परन्तु महादेवे तरत त्रिजू नेत्र खोली पार्वतीनी साथे काम देवने भश्म करी दिधो, अने आम छता पन पार्वतीने मात्रा विरदूख्ती उगर्वाने माटे तमे अर्धांग ना पधापी हतु, अने आ तमारू कारिय जीव मू प्रेतोनी साथे नाचवू, कुद्वू, अने फर्वू, चितानी राखोडी सरीरे चोडवी अने मनुष्यनी खोप्रियोनी माडा पहर्वी, अवा प्रकारनू तमारू चरित्र केवण मंगल सुनिय छे, छता तमारू वारमवार जे स्मरण करे छे, तेने तमारूना मंग कडमय होई, तेने माटे तमारी भक्ती मंगड कारी छे, हे दाता सत्य ब्रम्हाने सोध्वा माटे अंत्मूड थयला जे योगियो छे, तेवो मनने रदैने रोकिने योक्सास्त्रमा बतावेला यम नियम, आसन्वडे प्राणा यम करे छे, अने ब्रम्हाननी अनु भूती म अनन्थी आखोमा हर्ष्णा आसु अविजाई छे, आवा दुरलब स्थरने प्राप्थेला योगियो वडि इंद्रियोंने अगम्य, मात्र अनुभवने जानी सकनारा अवर्णन्य, एवातारा तत्वने, अनुभवीने जाने, अम्रुथी बरेला सरोवर्मा शनान करता हो तेवो आनन्द मेडवे छे, हे विश्वंभर, तू सूर्य छे, तू चंद्र छे, तू पवन छे, तू अगनी छे, तू जड तथा आकास रूप छे, तू प्रुथ्वी छे, अने आत्मा पन तूच छे, एम जुदा जुदा सरूप मा अनुभवी पूरुशो ताने परन्तु हे प्रभू, ते बधाना रहस्यो रूपे, तू आखा ब्रम्हान ना शर्व व्यापी, शर्वनो करता, भोगता, अने नास करता बनी रहेलो छे, ये असरन सरन, त्राण वेदो, त्राण अवस्थाओ, त्रिलोक, अने आकारा दी त्राण अक्षरो नाने, भला ओ ओमकार पद ए बधा तमारूज वर्णन करे छे, अने तमने आकार्थी स्थूल प्रपंच रूपी, उपकार्थी सुक्ष्मा प्रपंच रूपी, अने माकार्थी स्थूल सुक्ष्मा प्रपंच योग, माया रूप जणावे छे, वड़ी योगनी चोथी अवस्ता वक्ते उपस्तो सुक्ष्मतर ध्वनी तमने स्थोड अने सुक्ष्मा प्रपंचो तेमज मायादी सर्व उपायोथी रहेत अखन चैतन्य स्वरू पात्मा ओमका रूप सिद्ध करे छे ए देव तु जगत करता भक्तो माटे जन्मलेनार सर्व पशुओना पालक रूपे पशुपति पापियोना पाप विनाश माटे रुद्र अधर्मनियोने दंड देनारो उग्र अने सर्वना स्वत्व रूपे सहमहान वीश्पान रावनने दंड त्रिपूर्नास अने कामदह जेवा भयंकर करमोथी भीम औने जगतने यसे च अने यथार्थ नियम्मा राखनार इसान छे आवीरिते जेम स्रुती प्रणावनों बोध करावे छे तेम आ तमारा आठ ना मोनोपन स्रुती बोध करावे छे ए देव पोताना प्रकासना चैत्यन्य पणाने लिदे सर्वदा अद्रश्य सर्वने आधार रूप केवड चीत वडे जानी सकाई एवा आपने बिजीको यथात रिते नहीं जानतो होवा थी हुँ मात्र वाणी, मान अने सरिर्वडे आपनेज नमस्कार करूछू निर्जान वान विहार नी श्प्रुहार आखनार भक्तोनी खुब समीब तेमाज अधर्मियो थी दूर वसेला हुँ तमने वंदन करूछू हे कामनो नासकर नार अनुथी पन अनु तेमत सर्वत्थी महान तमने हुँ नमूछू ये त्रीने त्रोने धारन कर नार व्रुद्ध अने युवान रुपे प्रकटता तमने मारा नमस्कार हो एक बिजानी अती विरुत स्तिती मारे नार ये स्वरुप भगवान तमने हुँ नमूछू अने ते थी आ तमारू द्रश्यसरूप छे ने पेलू अद्रश्यसरूप छे अभे दुप एक शवारू पात्मक्येवा तमने हुँ वंदूछू आखू जगत तमारा मयी चे तमने हुँ नमूछु। आ विश्वनो विनास करवाने सत्व तथा रजस्थी अधिक तमस रुतिने धारन करनार हुँ तमने नमूछु। जनोना सुक माटे तियोनु पालन करवाने रजस्था तमस थी अधिक सात्विक रुतिने धरनार मूण। तमने नमूछु। आप तरी गुणात्मक छो अने जियोति रूप छो तेथी सत्व रजस्थ अने तमस एत्रणे गुणो थी रहीत प्रकास्मै एवा तारा पदने पामवा माटे एक सरु पात्मक शीव। एवा तमने हुँ वारमवार वंदन करू छु। हे कल्प तरुनी जिम कामनाओने पुर्ण करनार आप अमारा अल्प विशयक अग्नान राक द्वेशादी दोसो थी मलिन चीत क्या आ अने आपनो त्रिगुण रहीत यथार्थ गुणगान पन नक थाई शके। एवु सास्वत एश्वर्य क्यां छे आ बेनी अत्यांत अयोग्य तुलना करता हुँ आश्चरिय पामो छु। मने तमे दयाकरीने तमारी भक्ती करवा प्रेरियोचे अने तेथी तमारा चरण कमडोमा अमारी वाक्यो रुपी पुष्पोनी भेटापवाने हुँ सकती बान थायोचु। एश्थावर अने जंगमने नियम्मा राखनार शम्मुद्र रुपी पात्रमा काडा पमाक्ष्मी साही थी कल्परुक्ष्णी डाडीने कलम रुपे लईने तथा आखे पुथ्वीने पत्र बनावी। आवा सर्वतम साधन वडे अनंत विद्यानो पार पामेली सरस्वती पोते जो तमारा गुणोनु वर्णन जरापन सोभ्यावगर अरहमेस लख्या करे तो पन तेनो अन्त पामे तेम नथी। ये इस्वर, देवो, दानवो, अने मोटा मोटा मुणियो थी पुजीत, चंद्रने कपाड मा दर्नार, जिना गुणोनो महीमा अहीं वर्णव्यो छे, ते तथात सत्व, रजस, अने तम एवा त्री गुणो थी रहित, तमारु आस्तोत्र बधा गुणो थी योग, एवा आचारिय स्रेष्ट पुष्पदंत नामे एक यक्से रचियो छे, ए जटा धारी, निर्मन मनवाडो जे कोई मनुष्य, दरोज परम भक्ति थी आ उत्तम स्तोत्र नो पाट करे छे, ते सिव स्तुती ना पुन्यने मेडवे छे, अन्ते सिव लोक मा रुद्र ना पदने पा खरे खर, महेस ना जेवा बिजा कोई स्रेष्ट देव नथी, आ महिमन स्तोत्र जिवी बिजी कोई स्तुती नथी, अगोर नामना मंत्र थी, बिजो कोई महान मंत्र नथी, अने गुरु परम्परा विनानू अन्यकाई स्रेष्ट नथी, आथी गुरु परम्परा हे अने हुँ स्तोत्र द्वारा नमस्कार करूँ छू। दिक्सा, धान, तप, तीर्थ, ग्नान अने यगनादी क्रियाओ जे लोको शकाम पने करे तेना करता पन तमारा महिमाना आपाट्थी जे सोड मी कडा ते वधी जाई छे। माटे तमारिया स्तोत्र थी भक्ति करवी एजू तम छे। महादे कोपाई मान थया अने पुस्पदंतनी अद्रश्य रेवानी सक्ती नास पामी अने आथी सिवजीने प्रशन करवाने सर्व गंदर्व राजा अने बालंदुने कपाडवी से धरावना शंकरना दास कुसुम दर्शने पुस्पदंते आ अती दिव्यस्तोत्र आस लोक मां आस्तोत्र नो महिमा वर्णाव्यो छे इंद्र अने मुनियोथी पुजायलू श्वर्ग मोक्ष्प्राप्तिना एकत साधन समू हम्मेश परदायक अने श्री पुस्पदंते रचेलू आस्तोत्र जे कोई मनुष्य बेहात चोड़ी नम्र भावे तथा एकात्म थैने भक्तिती स्तवे छे ते किन्नरो थिस्तुती पाम्तो सिवनी पासे जाई छे आसमाप्ती सुधिनु स्तोत्र उपमा आपी सकाई तेवू छे ते मनोहर मंगल मै इस्वर्णा वर्णन रूप होई ते पुस्पदंत नामे यक्षे रचियू छे हे देवो ना देव मारी वानी रूपी आपुजा तमरा चरण कमण मा अरपन करी छे तो आप सर्वदा प्रसंथ जो हे महेस्वर हे महादेव हूं तो अग्नानी छूं आपनू तत्व कयू अने आप केवा होई सको तेनी मने खबर न थी पन जेवी रिते पोतानी कर्तव्य परायन ताने ना समझनार मानावस नेवस थाईने वडिलने नमे छे तेवा भावती हूं आपने पुनहा पुनहा नमूछूं जे मनुष्य दिवस्मा एकवार देवार के त्राणवार आस्तोत्र नो पाठ करे छे ते बदाज पापोती छूटीने सिवलोक विशे पुजाने पात्र थाई छे जे कोई श्री पुष्पदंतना मूख कमण माथी निकलेलू सर्व पापोने नास करनारू सिवजीने अतिप्रिय एवू आस्तोत्र ने मोडे करे छे अने तेनो त्यान पुर्वक पाठ करे छे तेना पर अखिल ब्रह्म्हान ना पाल कपिता श्री महेश प्रसंथ हाई छे सव लोको या स्तोत्र नो पाठ द्यान पूर्वक सामबढ़ियो हसे अने मित्रो आपने सव लोको आ स्तोत्र ने सामबढ़ता के वास्तातो होई एच्छी है परन्तु आपने तेनो अर्थ खबर होती ना थी अने तेथी ज आजना आ वीडियो मा में आपने आल मैमा स्तोत्र अर्थ समझावियो क्या सिव मैमा सोत्र मा सुंकेवा मा आवियू छे अने स्रावन मैना ना आप अवित्र द्यूसो मा जे पन भग साचा मन्थी भोडानाथनू नाम भजे छे तेना तमाम पाप दूर थाई छे अने प्राचिन काडमा महादेवना आवाजपरंभग थे गया ह गंदर्वराज पुजपदंत के जेमने साचा मन्थी कैलास पती नी उपासना करे हते अने तेना फ़र स्वरूपे तेमने सीव महीमा स्तोत्र जेवा पाठ नी रचना करे अने जे आपने आजना द्यूसो मा सामड़ी सक्ये छे तेथी आपड़ा माटे आखुबज भाग्य नी वाद गेवाई के आटला वर्षो पहला रचेलू आस्तोत्र नो पाठ आजना यूग मा आपने सामबढ़िये छिये तो मित्रो आसा छे क्याब सो लोकोंने अमारो वीडियो पसंदावियो हसे तो वीडियो ने लाइक करी अमारी चेनल ने सब्सक्राइब जरूर थी कर अने आपना मित्रो साथे पन अवस्य सेर कर जो के जेथी ते लोकोंने पन शिव माई मां स्तोत्र नो अर्थ समझाए अने तेव पन नित्य आस्तोत्र नो पाठ करे तो मित्रो आसा छे अवमने रजा आपो मणी सुफरी थी एक नवा वीडियो मा त्यां सुधी आप सो ने अमारी चैनल ना जय स्रीकरश्न